बेगु सराय में एक इंटका छात्र की अपराधियों ने क्या हत्या इस हत्या के बाद इलाके में हरकंप मच गई है इस वक्त की बड़ी खबर है जहां घटना बरौनी थाना क्षेत्र के नींगा मिर्जा पुचांद गाउं की है मृतक छात्र की पहचान मिर्जा पुचांद वार्ड नंबर सोला के रहने वाले गरनेश पासवान का 22 वर्षिय पुत्र सुमंत कुमार पासवान के रूप में की गई है परिजनों ने बताया कि बीती रात गाउं के ही चार-पांच लड़के के साथ किसी बात को लेकर विवाद हुआ था इस विवाद में सुमंत कुमार पासवान को बेरहमी से पिटाई कर दिया था किसी तरह समझभ उझा कर मामला को शांत कर आएं फिर रात में किसी ने सुमंत कुमार को हत्या कर शव को बिस बीटी में टांग दिया इस हत्या के बाद परिजनों में कोहराम मचा हुआ है वहीं इस घटना की जानकारी स्थानिय लोगों ने बरौनी थाने पुलिस को दी मौके पर बरौनी ठाने के पुलिस पहुचकर मामले की तफ्तीश में जुड़ गई है ने खाल गई थार कई अद्ती दोसर कोया आई हमस्टा काल कई तो ही पुलिस नेटा कि अब खाल टो तो ही नेता तो रोहार है उकरागी मा मुवाईल बाभु लो गायल उकने प्रागी में मुवाईलो तकने जिए दो है मिठी है कि अधै वह भ्याओ? हाओ मिठी है खाया कई लड़काज की नहीं बच कौकरव मेरी का खास लेखिए की अधिर खास सुमन की सुमन अधार का खास